स्वागत है दोस्तों आप सभी का। दोस्तों अपनी सीरीज चल रही है सामान्य ज्ञान के प्रश्नों की, यानी कि तीन पार्ट हमने कर लिए हैं इसके। पार्ट नंबर चार दोस्तों आपके सामने हाजिर है और क्वेश्चन नंबर उन्नीस का आंसर मैं आपको बता देता हूँ पिछली वीडियो का, यानी कि पार्ट नंबर तीन का। तो उसका था दोस्तों सहना ए मंडी, ठीक है फ्रेंड्स, सहना ए मंडी। और बीस नंबर का आंसर था दोस्तों आपका बिहार की, ठीक है, बिहार की। तो आप लोग आंसर नहीं बताते हैं फ्रेंड्स, कोई नहीं है। इस वीडियो में भी आपको दो क्वेश्चन के आंसर कमेंट्स बॉक्स में लिखने हैं, तो लास्ट तक देखिएगा। पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पर हो जाएगा, कौन सा तत्व सबसे कम सक्रिय होता है? तो दोस्तों ऑप्शन तो है नहीं, बट अपना माइंड थोड़ा लगाइएगा क्या हो सकता है। कौन सा तत्व सबसे कम सक्रिय होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों सीसा। सेकंड क्वेश्चन आपका, संविधान सभा के प्रारूप समिति में कुल कितने सदस्य थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों ये, कितने सदस्य थे कुल? तो आपका आंसर हो जाएगा सात। कितने सदस्य थे दोस्तों? सात सदस्य थे। ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन को। और दोस्तों आप मुझे unacedmy के लर्निंग ऐप पर फॉलो कर सकते हैं, मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रहा हूं, वहां से जाकर फॉलो कीजिएगा। सी टेट का मैथ दोस्तों यहीं पर अवेलेबल है, ठीक है फ्रेंड्स, अभी फॉलो कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि सबसे छोटा कोशिकीय अंग कौन सा है? सबसे छोटा, तो आपको लिखकर बता देता हूं दोस्तों मैं आपको यहाँ पे राइबोसोम, इसका आंसर हो जाएगा राइबोसोम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अलाउद्दीन खिलजी ने किसे दीवाने रियासत नियुक्त किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने किसे दीवाने रियासत रियासत नियुक्त किया था? तो अच्छा क्वेश्चन दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा मलिक याकूब को। मलिक याकूब को, याकूब, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पे आ जाता है कि बेगम अख्तर गायन की किस विधा से संबद्ध है? देख लीजिएगा, अच्छा क्वेश्चन ये भी बन जाता है आपका। तो ये हो जाएगा दोस्तों गजल, गजल गायिका से। क्वेश्चन नंबर छः है, एक प्रकाश वर्ष कितनी दूरी के बराबर होता है? एक प्रकाश वर्ष कितनी दूरी के बराबर होता है? तो आपने आंसर लगा दिया होगा दोस्तों, कितना होता है? 9.46 गुणा दस की घात बारह किलोमीटर। और इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हो जाएगा कि ओलंपिक सॉरी ओलंपिक मशाल किस पदार्थ से प्रज्वलित की जाती है? ओलंपिक जो मशाल होती है किस पदार्थ से प्रज्वलित की जाती है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों सूर्य किरण से, सूर्य किरण से।
भारत में जिलों की कुल संख्या कितनी है? भारत में जिलों की संख्या कितनी है दोस्तों? राज्यों की नहीं पूछ रहा है यहाँ से यहाँ से पूछ रहा है जिलों की संख्या कितनी है, तो आपका आंसर हो जाएगा 640। और प्रश्न है आपका नौ नंबर, सल्तनत कालीन सुल्तानों के शासनकाल में किसके शासनकाल में सर्वाधिक दास, क्या है फ्रेंड्स ये दास थे, ठीक है, किसके शासनकाल में सर्वाधिक दास थे? तो इनका आंसर हो जाएगा देखो फिरोजा शाह तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, ठीक है फ्रेंड्स। माइक पांडे किस क्षेत्र से संबद्ध है? माइक पांडे किस क्षेत्र से संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों वन्यजीव फ़िल्म निर्माण से, वन्य जीव फ़िल्म निर्माण से। नेक्स्ट है आपका पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा द्रव्यमान, द्रव्यमान। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों द्रव्यमान। नेक्स्ट है आपका संविधान सभा के झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? झंडा समिति के अध्यक्ष का नाम आपको बताना है, तो इनका आंसर हो जाएगा जेबी कृपलानी, जेबी कृपलानी, याद रखिएगा। लोहा एवं गंधक का निर्माण, क्वेश्चन नंबर अच्छा है दोस्तों ये, लोहा एवं गंधक का निर्माण कौन सा मिश्रण है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए समांग मिश्रण, असमांग मिश्रण। औरंगजेब ने शिवाजी के विरुद्ध किसे दक्खन का सूबेदार बनाकर भेजा था? दक्खन का सूबेदार किसको बनाया था? तो देखिए ये इन्होंने बनाया था शाइस्ता खां को, शाइस्ता खां को। यहूदी मेनुही किस वाद्य यंत्र के प्रमुख वादक थे? तो इनका आंसर दोस्तों वायलिन के, वायलिन के लिख लीजिएगा। सूर्य के अपेक्षाकृत ठंडे भाग जिसका तापमान 1500 सेल्सियस होता है क्या कहलाता है? ये दोस्तों आपका क्या है, सूर्य से अपेक्षाकृत ठंडे भाग जिसका तापमान कितना होता है, 1500 सेल्सियस होता है। तो इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं सौर कलंक, सौर कलंक। विश्व में सर्वप्रथम किस अंग का प्रत्यारोपण संभव हुआ? सबसे पहले विश्व में क्या हुआ? हृदय का जो क्या हुआ दोस्तों, प्रत्यारोपण, ठीक है। और लास्ट क्वेश्चन आपका है कि जनगणना की तर्ज पर मृत्यु गणना वाला पहला राज्य कौन सा है? पहला राज्य आपका कर्नाटक हो जाएगा दोस्तों, कर्नाटक। और क्वेश्चन नंबर उन्नीस और बीस का आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या है आपका, किस मुगल बादशाह ने वसीयत लिखकर अपने पुत्रों को यह निर्देश दिया कि, कि वे अहमद खां को वजीर बनाएंगे? तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपको बताना है। और हिस्टनी ह्यूस्टन किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो दोनों का आंसर आपको बताना दोस्तों कमेंट्स बॉक्स में। Thank you.